Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सभी खैरियत से होंगे फ्रेंड्स। तो आज मैं ये लेकर आई हूँ वीडियो। इस वीडियो में बताऊँगी कि डेढ़ मीटर कपड़े में किस तरीके से सिर्फ कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, कपड़े को इस तरीके से हमें खोल लेना है और डबल फोल्ड में अरज में इस तरीके से बिछा लेना है। कपड़ा खरीदते समय हमें ध्यान रखना है कि कपड़े का अरज कितना है। अगर जो ज़्यादा है तो डेढ़ मीटर लेना है, अगर जो एक मीटर का अरज है तो हमें दो मीटर लेना है फ्रेंड्स कपड़ा। तो ये देखिए, इसका साढ़े चौबीस इंच अरज आया है डबल फोल्ड में, यानी ये इसका जो है अरज ज़्यादा है, इसमें हमारी कुर्ती हो जाएगी अरज में ही। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें चार परत में फोल्ड कर लेना है इसको और अपनी कुर्ती की लेंथ के हिसाब से रखना है। तो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है चवालीस इंच कुर्ती की लंबाई, मैंने चवालीस रखी है, तैयार होने पर बयालीस बचेगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पर हम छः
अब यहाँ पर हम छः इंच पर शोल्डर का निशान लगाएँगे।
और फिर यहाँ से इस तरीके से इंची टेप को रखना है और साढ़े छः इंच पर हमें ये देखिए एक और निशान लगाना है और इस निशान को इस तरीके से चौकोर कर देना है। अब यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाएंगे तो चेस्ट जितना होगा उसका चौथाई लगाएंगे फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच लगा रहे हैं क्योंकि चेस्ट की नाप
अड़तीस इंच है फ्रेंड।
हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच मार्क करेंगे। फिर यहाँ से इस तरीके से यहाँ पर रखना है इंची टेप और सेवन इंच पर एक मार्क करना है। तो ये कमर का निशान है फ्रेंड्स, यहाँ सेवन इंच पर हम कमर का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हम साढ़े आठ इंच पर निशान लगाएंगे फ्रेंड्स, फिर कमर चौंतीस इंच है। अब इस तरीके से इस निशान को हमें मिला देना है। फिर यहाँ से हमें इंची टेप को रखना है और इक्कीस इंच पर हिप साइज का निशान लगाना है, हिप का निशान लगाना है फ्रेंड्स। और यहाँ पर इस तरीके से देखिए ये साढ़े सात आया हुआ है। तो इस तरीके से हमें जो है साढ़े दस इंच अपना हिप रखना है। कुर्ती का हिप हम साढ़े दस इंच रखेंगे फ्रेंड्स और इस तरीके से इस निशान को मिला देंगे और ये देखिए अच्छे से शेप आ जाएगा। और यहाँ पर डेढ़ डेढ़ इंच मार्जिन ले लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर घेर हम रखेंगे फ्रेंड्स साढ़े ग्यारह इंच और इस तरीके से हम इसे जो थोड़ा थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा जो है वो कट कर देंगे, अपने घेर के हिसाब से निशान लगा लेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स हम एक इंच का इस तरीके से एरो बना के और गोलाई दे देंगे, मोढ़ा मोढ़ा गोल कर देंगे। यहाँ पर आधी इंच हम तिरछा रखेंगे, शोल्डर जो है आधी इंच तिरछा रखेंगे फ्रेंड्स। अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर हम 14 इंच पर मार्क करेंगे, 14 इंच पर चाक हमें 14 रखनी है और यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे, इससे हमें पता चलेगा कमर का शेप किस तरीके से देना है। और यहाँ पर भी हम एक निशान लगाएंगे, इससे हमें पता चलेगा यहाँ से हमें सिलाई करनी है, बार बार नापने के झंझट नहीं रहेगा।
अब इस तरीके से हमें एक पल्ले को अलग कर लेना है और इस तरीके से डबल फोल्ड करके इस तरीके से हमें निशान लगा देना है। ये फ्रंट वाला पार्ट रहेगा कुर्ती का, इसको हमें कट कर देना है। ये देखिए आधी इंच कपड़ा हमने लगभग कट कर दिया है फ्रेंड्स। इससे क्या होता है, आर्म होल में झोल नहीं आती है और बहुत ही अच्छा आर्म होल हमारी बाजू बहुत ही अच्छी बनके तैयार होती है। तो फ्रेंड्स ये देखिए जो बचा हुआ कपड़ा है, इसमें हम बाजू निकालेंगे फ्रेंड्स। इस तरीके से चार परत में बाजू के मोढ़े के हिसाब से हमें इसे फोल्ड कर लेना है। जितना हमारा मोढ़ा आएगा उसी हिसाब से हमें इसे फोल्ड करना है। और इस तरीके से अब हमें इसकी लेंथ नाप लेनी है। तो लेंथ तो हम बीस इंच रखेंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर चार इंच का हमें जो है मोढ़ा डाउन करना है और इस तरीके से निशान लगा देना है। मोढ़े में गोलाई दे देनी है फ्रेंड्स। और यहाँ पर मोहरी का निशान लगाना तो मोहरी का निशान सात इंच पर हम लगा रहे हैं फ्रेंड्स। पाँच इंच तैयार रखेंगे मोहरी, बाकी एक्स्ट्रा मार्जिन हो जाएगी। और अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए कटिंग मेरी हो चुकी है फ्रेंड्स। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ये देखिए मोढ़ा हमारा नौ इंच आएगा। तो यहाँ पर नौ इंच पर एक कट का निशान लगा लेंगे, सिलाई करने में आसानी हो जाएगी। और यहाँ पर मोहरी फोल्डिंग के लिए हमें कट का निशान लगा लेना है। अब इसे इस तरीके से हमें दो पल्लों को इस तरीके से ले लेना है, दो पार्ट को आस्तीन के, और इस तरीके से हमें आधा आधा इंच इसको भी कट कर देना है। ये स्टेप कुर्ती कटिंग में बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स, इससे आर्म होल में झोल नहीं आती। अब हम, हमने ये बकरम ले लिया है, तो बकरम की लंबाई हमने सेवन इंच ली है और फ्रेंड्स इसे हमें इस तरीके से फोल्ड कर देना है। तो ये देखिए लगभग साढ़े तीन इंच मैंने इसे चौड़ाई में फोल्ड किया है और इस तरीके से अलग कर लिया है। और यहाँ पर ढाई इंच पर निशान लगाएंगे फ्रेंड्स। गले की लंबाई हम साढ़े छः इंच रखेंगे फ्रेंड्स और यहाँ पर भी हमें ढाई इंच रखना है गले की चौड़ाई और फिर इस लाइन को सीधा कर देना है। यहाँ पर एक इंच का एरो इस तरीके से बनाना है, निशान बनाना है और फिर इसे गोल शेप दे देना है फ्रेंड्स। और फिर एक निशान इस तरीके से लगा देना है। इतना चौड़ा हम गला रखेंगे फ्रेंड्स। अब इसे हम कट कर लेंगे। तो इस तरीके से गला कटिंग करने में गले में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है फ्रेंड्स। तो ये देखिए गला मैंने कट कर लिया है। अब इसे हमें बचे हुए कपड़े पर लगाना है इसको। तो फ्रेंड्स इस तरीके से रख के हमें सिलाई से इसे हम रोक देंगे या तो हम प्रेस से चिपका देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने सिलाई करके इसे रोक दिया है। अब इस तरीके से इस कपड़े को इसके ऊपर स्टिच कर देना है। तो ये देखिए हमने इसको स्टिच कर दिया है फ्रेंड्स, ये देखिए। और इस तरीके से हमें इसे सेंटर से फोल्ड कर लेना है इस तरीके से, और सेंटर को अपने नाखून से इस तरीके से लाइन बना देनी है।
ये देखिए ये देखिए हमने लाइन बना दी है गले के सेंटर पर। अब हमें कुर्ती का फ्रंट वाला पार्ट लेना है, जो पार्ट हमने थोड़ा कट किया था यहाँ पर आर्म होल के पास तो वो वाला ले लेना है और उसको इस तरीके से बिछाना है, डबल फोल्ड अच्छे से बराबर कर लेना है। फिर इसे भी यहाँ पर इस तरीके से नाखून से लाइन बना देंगे। ये देखिए, ये लाइन बन चुकी है। अब इस गले को इस लाइन के ऊपर इस तरीके से रखेंगे, लाइन से लाइन मिलाते हुए फिर यहाँ पर सिलाई चला देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें सिलाई चला देना है। इससे गला एकदम अच्छे से सटीक बैठता है और यहाँ पर किनारी किनारी पर सिलाई चला देनी है बकरम की। बकरम के किनारी पर हमें इस तरीके से सिलाई चला देनी है, बकरम के ऊपर बिल्कुल नहीं चलाना। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने सिलाई चला दी है। अभी इस बीच वाले कपड़े को, एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे, बाकी आधा आधा इंच मार्जिन रखेंगे और इस तरीके से कट का निशान लगा देना है और इस तरीके से फोल्ड कर देना है और ऊपर से सिलाई चला देनी है। तो ये देखिए मेरा गोल गला बन गया है, बहुत ही अच्छा शेप आया है फ्रेंड्स। तो अब हम बैक पार्ट का गला कट करते हैं, पीछे का गला कट करेंगे फ्रेंड्स। तो इस कुर्ती में इस तरीके से हमें कुर्ती को डबल फोल्ड रखना है और इस तरीके से ढाई इंच चौड़ा निशान लगाना है और चार इंच लंबाई रखनी है गले की। फिर यहाँ पर ढाई इंच का मार्क करना है और फिर यहाँ पर इस तरीके से सीधी लाइन खींचते हुए यहाँ पर गोलाई दे देनी है। फिर इसको हमें कट कर देना है। तो मैं बैक का गला ज़्यादा बड़ा नहीं बना रही हूँ फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो ये देखिए और एक पट्टी मैंने कट कर ली है। अब इस पट्टी को मैं सीधी तरफ से लगाऊंगी फ्रेंड्स। तो कपड़े को हम सीधे तरफ से रखेंगे कपड़े को और ऊपर से पट्टी लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें आधा आधा इंच मार्जिन लेते हुए हमें सिलाई कर देनी पूरे गले पर। फिर यहाँ पर हमें कट लगा लेने हैं गले में, इससे गोल शेप बहुत ही अच्छा आएगा, कहीं पर कोई भी सिलवटें नहीं आएंगी फ्रेंड्स, चुन्नट वगैरह नहीं आएंगे। तो ये देखिए मैंने गले में कट लगा लिए हैं। अब ये फ्रंट वाला गला है और ये बैक गला है, तो इसके जॉइंट को हमें इस तरीके से सिलना है। ये देखिए इस तरीके से रख के हमें सिलाई चला देनी है, डबल सिलाई चला देनी है मजबूती के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स जॉइंट अंदर की ओर छिप गया है। ये बहुत ही आसान तरीका है कंधी जॉइंट करने का। इसी तरीके से दूसरी कंधी भी जॉइंट कर लेंगे। तो दोनों कंधियों को मैंने जॉइंट कर लिया है। ये देखिए गला बैक का भी तैयार हो गया है फ्रेंड्स। तो अब हम बाजू अटैच करते हैं, मोढे में बाजू अटैच करेंगे फ्रेंड्स। तो जो हिस्सा बाजू का मैंने काटा हुआ था हल्का सा, वो वाला हिस्सा आगे की तरफ रहेगा फ्रंट वाले पार्ट में। तो उस पार्ट को हमें फ्रंट वाले पार्ट से जोड़ना स्टार्ट करना है। तो इस तरीके से मैं जोड़ूंगी।
इस तरीके से मैं दोनों मोढे को इस तरीके से पकड़ के हमें स्टिच करना है। अच्छे से बराबर करते हुए कहीं पर कोई कपड़ा खींचना नहीं है, लूज़ रखना है दोनों कपड़ों को। अब इस तरीके ये देखिए मैंने इसको सिल दिया है, मोढ़ा अटैच हो गया है फ्रेंड्स। इसी तरीके से हम दूसरी बाजू को भी अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों बाजुओं को अटैच कर लिया है। अब बाजू की मोहरी को फोल्ड करना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से डबल फोल्ड करके हमें स्टिचिंग कर देनी है बाजू की मोहरी पर। तो ये देखिए दूसरी वाली बाजू को भी हमें तैयार कर लेना है इसी तरीके से फ्रेंड्स। अब इस तरीके से बाजू को फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम मोहरी नाप लेंगे अपनी। मोहरी कितनी है हमारी, मोहरी हमें पाँच इंच रखनी है। पाँच इंच मोहरी रखते हुए हमें यहाँ से स्टिचिंग शुरू करनी है और बाजू की फिटिंग देते हुए इस तरीके से पूरी बाजू पे स्टिचिंग कर लेनी है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो कट का निशान लगा हुआ था उसी निशान के हिसाब से हमें अपनी चेस्ट को नापते हुए, कुर्ती का चेस्ट जितना है उतना ही नापते हुए हमें सिलाई करनी है फ्रेंड्स। कमर का शेप देते हुए हिप साइज़ के पास जो कटिंग का निशान मैंने लगाया था वहाँ तक हमें स्टिचिंग कर लेनी है और इस तरीके से नाप के चेक कर लेना है कि मेरा उतना ही आया है या नहीं। तो फ्रेंड्स ये देखिए इक्कीस इंच आ रहा है। इसी तरीके से मैं दूसरी तरफ भी स्टिचिंग कर लूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर पाँच इंच मोहरी नापेंगे और पाँच इंच से स्टार्ट करेंगे मोहरी से और सेम उसी तरीके से मैं सिलाई करूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए हमें अपनी कुर्ती की फिटिंग इसी तरीके से कर देनी है। तो ये देखिए अब हम फाइनली नाप लेते हैं। तो ये देखिए उन्नीस इंच आया है और बीच की कमर ये देखिए सत्रह इंच आई है और हिप साइज़ जो है इक्कीस इंच आया है। ये देखिए इक्कीस इंच आया है फ्रेंड्स। तो अब हमें घेरा फोल्ड करना है। तो घेरा हमें डबल स्टेप में फोल्ड करना है। इस तरीके से इसको डबल फोल्ड करते हुए इस तरीके से हमें फोल्ड करना है और सिलाई चला देनी है पूरे घेरे पे चारों तरफ। तो इस तरीके से हमें अच्छे से बराबर करते हुए पूरी कुर्ती तैयार कर लेनी। तो ये देखिए मेरी कुर्ती तैयार हो गई है फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा हो, ज़रा भी हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर ऐसी ही वीडियो अपलोड होती रहती है। मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.